आज आप ही बताईए इनका क्या कसूर है हैमन सरिंजी का क्या कसूर है अदालत ने उन्हें गुनागा नहीं धेराया कोई दोश साबित नहीं हुआ फिर भी गुंदागर्दी से छल से कपच से उनको जेल में डाल दिया कहते हैं जाक चल रही है यह कैसी जाक है जहां आप बे गुनागों बिना दोश कोई दोश साबित हुए जेल में डाल दो यह ताना शाही है ऐसी ताना शाही बदाश करेंगे आप लो भगवान करें ऐसी ताना शाही किसी को ना देखने को मिलें मेरे पती का क्या कसूर है यही कि उन्हों ने दिली में सरकारी स्कूलों को अच्छा किया अच्छी सिख्षा दिलवाई अस्पताल बनवाई महला क्लीनिक बनवाई महला क्लीनिक की तो चर्चर दुनिया भर में है देश भक्ति कूट कूट कर भरी है अर्विंजी में उन्होंने जब आयाई की पास की उनकी सभी तो उस भाँ चले गए पढ़ने के लिए या नौकरी के लिए ये नहीं गए इन्हें को जन सेवा करनी थी आपको एक बार बताती हूँ जो किसी को नहीं बता भी तक हमारी जब शादी तया हुई तो अर्विंजीयों में से एक ही सवाल था पुछने लगे कि मुझे समाथ सेवा करनी है तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी बताईए ऐसे शक्स को इन्होंने जेल में डाल दिया अर्विंजी को आयरेस की नौकरी मिली अच्छे अच्छे लोगों को ऐसी नौकरी नहीं मिलती लेकिन उन्हें तो समाथ सेवा का जुनुम था नौकरी से छुटी लेकर गरीबों के लिए काम करने लगे 2006 में तो नौकरी ही छोड़ दी और जाकर जुक्ती पस्ती में काम करने लगे ऐसे शक्स को इन्होंने जेल में डाल दिया 2011 में अंदोलन हुआ आप सभी उसानलियूं के बारे में जानते हैं दो बार लंबा लंबा अंचन किया हैं इनोंने 13-14-14 दिनों का जन्ता के हक के लिए शुगर के मरीज हैं डाक्टर्स ने मना किया ये नहीं माने और अपनी जान दाव पर लगा दी ऐसे शक्स हैं अरविन के जिवाल जी उसी लोगे एक दम पके पहली बार जब दिली के मुख्या मंत्री बने तो उन चास दिनों में ही इस्तिफा दे दिया कुछ अपरासी भी अपनी नौकरी नहीं छोड़ता अरविन जी को सत्ता से कोई मौ नहीं है बस उन्हें तो देश की सेवा करनी है उनक्यों देश को नंबर वन बनाना है कहते हैं कि अगर पढ़े लिखे इमानदा लोग ही राज़नीती में नहीं आएंगे तो देश आगे कैसे बढ़ेगा कई लोग बोलते हैं कि नहीं ये बहुत मुश्किल है जेल का ताला तूटेगा अरविन केशबाल चूटेंगे हेमन सौरिन चूटेंगे कई लोगों ने कहा कि राज़नीती बहुत गंदी चीज है वाकि बहुत गंदी चीज है देखें अभी उनके खाने पे कैमरा लगाया हुआ है कैमरा एक एक निवाले पे उनकी नज़र रखी है कितनी शरम की बात है सूगर की मरीज है बारा साल से इंसुलिन ले रहे हैं पचास यूनिट हरोज लेते हैं लेकिन जेल में इंसुलिन ने देंगे मारना चाहते हैं ये लोग दिली के मुख्य मंत्री को ये लोग अर्विन केश जिवाल जी की सोच को समझ ही नहीं सकते अर्विन जी का मानना है कि इस देश ने उनको बहुत अच्छी सिख्षा दिया बहुत अच्छी परवरिश हुई है उनकी ये एक कर्ज है जो उन्हें कुछ काना है उन्हें देश के लिए संघर्ष करना है देश की सेवा करनी है और इस लड़ाई में दर्वना क्या अर्विन जी बहुत बहादूर है शेल है मन में बस एक ही बात है आम आदमी के लोगों की जिन्दिगी कैसे बहतर बनाए जेल में भी उन्हें भारत माता की चिंता है जेल से उन्हेंने आप लोगों के लिए एक संदेश भेजा है उन्होंने कहा है कि अगर आप इस बार इंडिया गड़बंदन को मौका देते हैं जिम्मेदारी सौंपते हैं तो हम सब मिलकर इस देश को बहुत महान बनाएंगे केवल नाम में ही इंडिया गड़बंदन नहीं है हमारे सब के दिल में इंडिया है उन्होंने सब के लिए 6 गारंटी दी है पहली पूरे देश में 24 घंते भिजली मिलेगी कोई पावर कट नहीं होगा दूसरी हर गरीब को फ्री भिजली मिलेगी मिलनी चाहिए मिलनी चाहिए पिजली प्री गरीब को तीसरी हर गाव में हर महले में सरकारी स्कूल बनेंगे जहां अच्छी और फ्री सिक्षा मिलेगी चौती हर गाव हर महले में महला क्लीनिक बनेंगे हर जिली में मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल बनेंगे जहां पर हर देशबासी का फ्री और अच्छा शांदार इलाज होगा पाँच्वी किसानों को स्वामी नाथन आयोग के मताबिक फसलों के वाजिब दाम मिलेंगे और आखरी दिली को पूर्ण राजे का दज्जा दिलाएंगे ये सभी छे गारंटी पाथ साल में पूरी करेंगे इसका पैसा कहां से आएगा इसकी भी प्लानिंग हो गई है आप सभी लोगों का बहुत प्यार मिलाया है हम सबको आपके आशिरवात से ही और प्यार से ही प्यार की वज़े से ही अर्विन जी और हेमन सौरें जी इन तानाशाही ताकतवर लोगों से संघश कर रहे हैं आप सभी इस संघश के समय में हमारे साथ रहिए हमाई आशिरवात चाहिए हेमन जी को अर्विन जी को ये भारत देश है ये देश ये देश पूरे विश्व की अध्यात्मिक राजानी माना जाता है यहाँ पर हम तानाशाही नहीं होने देंगे ये विश्व की अध्यात्मिक राजानी माना जाता है